नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप दर्शकों? आज हम आपको बताएंगे नज़र उतारने या कोई भी बुरी नज़र आपको लगता है कि कोई नज़र लग गई है आपको या आपके बच्चे को, और उस नज़र के प्रभाव से आप बहुत ज़्यादा दुष्प्रभावित हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, उससे बचाव के आपको कोई उपाय नहीं मिल रहे हैं, तो हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ खास उपाय जिन्हें करके आप अपने बच्चों की या अपने आप की भी, घर में हर सदस्य को नज़र लग जाती है, ज़रूरी नहीं कि बच्चों को ही, लेकिन विशेष बच्चों को बहुत ज़्यादा नज़र लगती है, तो अपने आप को या अपने बच्चों को बुरी नज़र से बचा सकते हैं, जिससे कि आप कई बार बहुत ज़्यादा बीमार हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। यदि बच्चे को नज़र लगती है तो बच्चा बीमार हो जाता है, आपके घर के सदस्य बार-बार किसी न किसी कारण से आए दिन बीमार होते हैं या परेशान होते हैं। कई बार बच्चे बहुत रोना स्टार्ट कर देते हैं, बहुत परेशान कर देते हैं, माँ को उनके लिए संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ऐसे में बहुत ज़्यादा नकारात्मक विचार आते हैं, कई बार डरावने सपने आते हैं, कई बार हम बैठे-बैठे डर जाते हैं, कई बार बच्चे सोते-सोते झिझक जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि सबसे अधिक नज़र क्योंकि छोटे बच्चों को लगती है तो माता-पिता को ऐसा लगता है, या बहुत बार तो ऐसा होता है कि बच्चों को सबसे ज़्यादा नज़र माता-पिता की ही लगती है, क्योंकि अपने बच्चे सबसे ज़्यादा प्यारे माता-पिता को लगते हैं और वो उनके साथ सबसे अधिक समय तक रहते भी हैं। तो अनेक बार ऐसा देखने में आया है कि शिशु के जन्म के बाद माता-पिता अपने बच्चों का मुख यदि देखते हैं तो सबसे पहले माँ की ही नज़र अपने बच्चे को लग जाती है। कुछ बच्चे बहुत ही गोरे होते हैं, बहुत ही सुंदर सलोने होते हैं, बिल्कुल गोल मटोल होते हैं। ऐसे बच्चों को घर के सदस्यों की ही नज़र लग जाती है, उनके माता-पिता की ही नज़र लग जाती है। ये बहुत कॉमन सी बात है। अब नज़र लग जाने से बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, कष्ट में आ जाता है, अनायास ही बच्चे रोने लगते हैं, बिलखने लगते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि वो अपनी माता का दूध भी नहीं पीते हैं, कुछ खाते पीते भी नहीं हैं। माता के लिए ऐसे में बच्चों को संभाल पाना बहुत मुश्किल हो जाता है उस समय पर। ऐसे में करना क्या होता है, ऐसे में बच्चों की नज़र उतारने की प्रक्रिया अवश्य अपनाना चाहिए, क्योंकि जब भी आप बच्चे की नज़र उतारते हैं तो बच्चा पहले की तरह हंसने लगता है, खेलने लगता है। इसी प्रकार कभी-कभी बच्चा ऊपरी हवाओं के फेर में भी पड़ जाता है। ऐसे में भी उसे कोई यदि ताबीज पहना दी जाए तो उसी ऊपरी हवाओं से भी बचाव किया जा सकता है। यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके बच्चे के ऊपर नज़र लग गई है, आपके ऊपर नज़र लग गई है, तो आपको सबसे पहले करना क्या है, नज़र लगे हुए व्यक्ति के ऊपर से आपको, किसी भी व्यक्ति को अगर नज़र लग गई है तो उसके ऊपर से 225 ग्राम फिटकिरी को 21 बार उतार करके, एंटी क्लॉकवाइज उतार करके किसी चौराहे में ले जा करके फेंक देना है। और ध्यान रखने वाली बात यह है कि फिर आपको पीछे मुड़ करके देखना नहीं है।
छोटे बच्चे को नज़र लग गई है तो आप छोटे बच्चे के सर से भी एंटी क्लॉकवाइज उसको उतार करके, या किसी बड़े को भी लग गई है तो किसी बड़े की भी नज़र आप इसी तरह से उतार करके आप इस फिटकिरी को चौराहे में फेंक दें, पीछे मुड़ करके ना देखें, अपने घर आ जाएं। ऐसे करने से बच्चे की घर परिवार के सदस्यों की नज़र उतर जाती है। दूसरा उपाय है, शनिवार को काले रंग का धागा नज़र से पीड़ित व्यक्ति की लंबाई के बराबर सात गुना अधिक लेना है और उसके सर से पैर तक सात बार उतारना है। फिर पीपल के वृक्ष के पास जा करके उसको धूप दीप अर्पित करें धागे को, और पीपल पर ही लपेट दें। उस धागे को आपको पीपल पर ही लपेट देना है और हाथ जोड़ करके प्रार्थना करना है कि इस व्यक्ति की बला, इस व्यक्ति की नज़र इसके ऊपर से जो भी परेशानी है हट जाए। ऐसा करके आपको वापस घर आ जाना है। लेकिन ध्यान रहने की बात यह है कि पीछे मुड़ करके आपको नहीं देखना है। घर में प्रवेश करने से पहले आपको पैर धो करके ही घर के अंदर प्रवेश करना है। ऐसा करने से बुरी नज़र से या बुरी हवाओं से आपको छुटकारा मिलता है। तीसरा उपाय यह है, एक साबुत नींबू लेकर के श्री हनुमान जी का स्मरण करना है। ओम श्री हनुमते नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए जिस व्यक्ति को नज़र लगी है उस व्यक्ति या उस बच्चे को जिस जो नज़र दोष से पीड़ित है उसके सर से उतारना है। फिर इसको उतारना भी सात बार है। फिर उस नींबू को ले जा करके किसी चौराहे पर काट करके प्रत्येक मार्ग पर फेंक देना है। चौराहे पर जाना है, चार टुकड़े करना है। चाकू को भी चौराहे पर ही आपको छोड़ करके आ जाना है। ऐसा करने से भी आपके घर में जो भी या जिसको भी नज़र लगी है वह नज़र दोष दूर हो जाएगा। आपके घर में सभी सदस्य सुखी होंगे और स्वस्थ हो जाएंगे। चौथा उपाय है, गाय के गोबर से चौमुखी दीपक बना लेना है आपने और उसमें तिल के तेल से दीप प्रज्वलित करना है। उसमें एक डली आपको गुड़ भी डाल देना है और इसके बाद आपको उस दीपक को ले जा कर के घर के मुख्य द्वार पर रख देना है। जिस भी व्यक्ति पर नज़र लगी है, नज़र दोष है, उसकी नज़र दोष समाप्त होगी और आपके घर के सदस्य सुखी होंगे। दर्शकों, हमने आपको चार उपाय बताए हैं। चार उपाय में से आप किसी भी एक उपाय को अपना करके देखें, आप देखेंगे कि आपके घर की परेशानी ज़रूर दूर होगी। अगर आपके घर में कोई विशेष परेशानी है, आपके जीवन में किसी कार्य क्षेत्र को लेकर के या घर की सुख संबंधित परेशानियों से आप जूझ रहे हैं, तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप अपनी जन्म पत्रिका के द्वारा कारण और निवारण हमारे द्वारा जान सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।